हेलो दोस्तों, डॉग जंक्शन में आप लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्या आप किसी बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड जैसे कि आपका European Doberman, American Doberman, Rottweiler, German shepherd, Cane Corso type की डॉग ब्रीड को क्या आप अपार्टमेंट में रख सकते हो, नहीं रख सकते। देखो यहाँ पे अब काफ़ी ज़्यादा टॉपिक आ जाता है कंट्रोवर्सी वाला। कई लोग बोलेंगे हाँ, कई लोग बोलेंगे ना। आप लोगों ने मेरी पहले की वीडियो में भी सुना होगा, मैं हमेशा आप लोगों को एक ही चीज़ की सजेशन देता हूँ कि आप जब भी बड़े साइज़ के डॉग ब्रीड पाले या एक्टिव डॉग ब्रीड पाले तो आपका अपार्टमेंट में नहीं, आपका एक प्रॉपर घर में रखो या फिर आपका अपार्टमेंट बड़ा है तो रखो। यहाँ पे अब छोटे अपार्टमेंट वालों के लिए बात आ जाती है क्या वो वो डॉग ब्रीड को पाल सकते हैं, नहीं पाल सकते। पहले मैं बात कर लेता हूँ कि मैं क्यों बोलता हूँ आप लोगों को बड़े अपार्टमेंट में पालने की। देखो बड़े अपार्टमेंट या फिर बड़े घर में रखने से आपको एक चीज़ का फ़ायदा हो जाता है, आपका डॉग घर में घूम के अपनी एनर्जी नॉर्मल भी एनर्जी बर्न कर सकता है, उसे पर्टिकुलर ज़्यादा दूर तक ले जाने की ज़रूरत नहीं होती या फिर बाहर वॉक पे ले जाने की ज़रूरत नहीं होती, तो वो घर में ही अपनी एनर्जी बर्न कर लेता है घूम फिर के। अब यहाँ पे बात आ जाती है दूसरे बंदों की जो कि कहते हैं कि आप छोटे अपार्टमेंट में डॉग ब्रीड रख सकते हो बेझिझक। मैं इस बात से एग्री करता हूँ, अगर आप कोई भी डॉग ब्रीड रखना चाहो, कोई भी डॉग ब्रीड को आप छोटे अपार्टमेंट में भी रख सकते हो। One B H K, two B H K में भी ईजिली आप किसी भी डॉग ब्रीड को रख सकते हो, बड़ी सी बड़ी को। लेकिन यहाँ पे बात आ जाती है, एक तो उस डॉग ब्रीड को प्रॉपर स्पेस नहीं मिल पाएगा, जाकर जितनी बड़ी साइज़ की डॉग ब्रीड होगी तो उसे बैठने के लिए भी स्पेस चाहिए, लेटने के लिए भी स्पेस चाहिए। अब वहाँ पे उसे उतना साइज़ का स्पेस नहीं मिल सकता, तो वहाँ पे वो डॉग कंफर्टेबली वहाँ पे बैठ नहीं सकता। अब यहाँ पे बात आ जाती है जैसे Pitbull जैसी डॉग ब्रीड जो कि मीडियम साइज़ की है, लेकिन उसका एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, अपने डॉग को वॉक पे ले जा सकते हो या फिर आप उसे घुमाने के लिए काफ़ी लंबी दूर तक ले जा सकते हो, जिसके चलते उसकी एनर्जी बर्न हो जाए। रनिंग पे ले जा सकते हो या फिर वॉक पे दूर तक ले जाओ, जिसके चलते वो काफ़ी जल्दी टायर्ड हो जाए, मतलब उसकी एनर्जी जो है वो जल्दी कंज्यूम कर ले वो, और फिर वो घर में आराम से रह सकता है छोटे अपार्टमेंट में, जो कि छोटे साइज़ की डॉग ब्रीड होती है। जैसे जैक रसल टेरियर छोटे साइज़ के होने के बावजूद काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक डॉग ब्रीड है। तो इस तरीके की अगर आप डॉग ब्रीड पालते हो तो आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना पड़ेगा कि हाँ, कम से कम छोटे अपार्टमेंट में आपके पास इतना स्पेस तो हो कि वो डॉग ब्रीड के लिए वहाँ पे वो आराम से लेट सके, बैठ सके। कहीं आपके घर में पूरे में चलने तक की जगह नहीं बचती। कई लोगों के घर में देखा मैंने कि बेड आ गया, अलमीरा आ गई, सामने सोफ़ा रख दिया वन बी एच के में, तो वो चलने फिरने की जगह ही ख़त्म हो जाती है, लोग मुश्किल से चल फिर पाते हैं। वहाँ पे अगर आप एक बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड रख लोगे तो आपको ही प्रॉब्लम होगी, साथ में वो डॉग ब्रीड भी कंफर्टेबली नहीं रह सकती। आप इस चीज़ को भी लेके चलो। बाकी अगर आपके पास स्पेस है, जैसे कि कई बंदे सिंगल रहते हैं या फिर उनके पास इतना फर्नीचर नहीं होता, वो नॉर्मली वन बी एच के भी काफ़ी बड़े स्पेस में बना होता है, तो वहाँ पे अगर आपका घर खुला है आप रख सकते हो, आप उसे वॉक पे ले जा सकते हो, लंबी वॉक पे। वॉक से मेरा मतलब है लंबी वॉक पे, क्योंकि जो डोबरमैन टाइप की डॉग ब्रीड होती है दो से तीन घंटे की एक्सरसाइज मांगती है कि मिनिमम आपका डेढ़ घंटे तो होना ही चाहिए। तो आप सवेरे वॉक पे ले जाओ, शाम को वॉक पे ले जाओ, जिसके चलते इनकी एनर्जी बर्न हो जाती है। तो आप ये चीज़ लेके चलना, आ, बड़े अपार्टमेंट में आपको पर्टिकुलर टाइम देने की ज़रूरत नहीं होती अपने डॉग को, और छोटे अपार्टमेंट में अगर आप डॉग को रखते हो तो आपको उसे प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा, उसे वॉक पे ले जाने का, उसका ध्यान रखना पड़ेगा। अभी जैसे लॉकडाउन का टाइम पीरियड है, इस टाइम लोग अपने डॉग्स को बाहर ले जाना प्रीफर नहीं कर रहे, जो कि चीज़ सही भी है एक तरीके से कि अभी कोविड का टाइम है, आप भी बेखाम में बीमार पड़ोगे और फिर आप बिल्कुल भी नहीं जा पाओगे, तो घर के अंदर आप खिला सकते हो। लेकिन यहाँ पे आप बात आती है वन बी एच के वालों की, तो वहाँ पे आप अपने डॉग को नहीं ले जा सकते। और आप एक चीज़ सोचो कि आप पूरे टाइम अगर आपकी तबीयत ख़राब होती है या फिर कुछ रीज़न आ जाते हैं, जैसे मानसून का सीज़न हो गया, कुछ हो गया, तो आप अपने डॉग को बाहर नहीं ले जा सकते उस टाइम पे। तो अगर आपका घर बड़ा होगा तो वहाँ पे वो डॉग ईजिली रह लेगा। अब जिन लोगों को शौक़ है, भाई मैं जानता हूँ हर किसी को शौक़ होता है कि वो थोड़ी अलग टाइप की डॉग ब्रीड पाले। अगर आपका घर अलाउ नहीं कर रहा तो आप छोटे साइज़ के डॉग ब्रीड की तरफ बेझिझक जा सकते हो, ऐसी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। वो अपार्टमेंट में वन बी एच के के लिए भी ईजिली आराम से रह लेंगे। जैसे चिवावा टाइप की डॉग ब्रीड होगी, ये आप इजीली रख सकते हो वन बी एच के में, और घर पे भी वॉक करा सकते हो या फिर आप टेरेस पे ले जाके वहाँ पे खिला कूद सकते हो। लेकिन वहीं पे अगर आप Rottweiler टाइप या फिर इतने बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड की बात करते हैं, जैसे कि डोबरमैन हो गया, तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। कई बंदे बोलते हैं आप इजीली रख सकते हो, मैं इस चीज़ से एग्री करता हूँ, लेकिन आपको अपने डॉग को फिर उसी हिसाब से टाइम भी देना पड़ेगा। आप अगर टाइम नहीं दे सकते, आपके पास टाइम नहीं बचता, नाइन टू फाइव की जॉब करते हो, तो आप आते ही थोड़ी चले जाओगे, कुछ रीज़न हो जाता है तो आपका डॉग को तो एनर्जी उसके अंदर रहेगी, जिसके चलते वो फेडअप रहेगा, एग्रेशन आता है, जिसके चलते वो थोड़ा सा खूखा टाइप भी हो जाता है। कई बंदों से सुना होगा हमारा डॉग तो जी खूखार हो गया, ऐसे हो गया था, वैसे हो गया था। तो अगर आप एक कम स्पेस में उसे रखोगे तो ये प्रॉब्लम आएगी आएगी। बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड के लिए आपको स्पेस होना थोड़ा रिक्वायरमेंट रहती है। अगर आप नहीं रख सकते स्पेस की आपके पास दिक्कत है तो आप छोटे साइज़ के डॉग ब्रीड की तरफ चले जाओ। लेकिन अगर आप फिर भी बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड रखना चाहते हो तो आप ये चीज़ देखो कि हाँ, घर में लेटने बैठने की जगह है उस डॉग की, वो आराम से लेट सकता है, बैठ सकता है, उसके लिए पर्टिकुलर स्पेस है या नहीं है। अगर उसके लिए स्पेस निकलता है और आप उस एक्सरसाइज पे ले जा सकते हो तो आप बेझिझक कोई भी डॉग ब्रीड घर में लेके आ सकते हो, उसे रख सकते हो, जिसके चलते आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस उसे प्रॉपर एक्सरसाइज ज़रूर करवा देना, वरना आपको प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। इसलिए मैं आप लोगों को ये चीज़ बोलता हूँ, देखो कई लोगों के लिए आराम से वो एक्सरसाइज करवा लेते हैं, अपने डॉग को बाहर ले जाते हैं वॉक पे, लेकिन कई लोगों के लिए ना वो सही नहीं रहता कि वो अपने डॉग को आते ही ऑफिस से आ रहे हैं या काम से आ रहे हैं तो वो तुरंत ले जाएँ, या फिर वो कोशिश ये करते हैं, कई लोगों को वॉक का भी शौक नहीं होता, थोड़े लेजी टाइप के होते हैं कई बंदे, तो वो इस तरीके के डॉग ब्रीड रखते हैं गार्डनिंग पर्पज़ से, तो उनका घर बड़ा होता है, जिसके चलते डॉग अपनी एनर्जी बर्न कर लेता है, उन्हें पर्टिकुलर बाहर लेके जाने की ज़रूरत नहीं बचती।
तो आप इस चीज़ को भी लेके सोच सकते हो कि हाँ हम इतना कर सकते हैं, हमारा डॉग ऐसे घूम फिर सकते हैं। अगर आप छोटे अपार्टमेंट में बांध के रखोगे अपने डॉग को तो वो और ज़्यादा फेडअप होता है। आप इस चीज़ को ज़रूर मानना। अगर आप लेने की सोच रहे थे छोटे अपार्टमेंट में बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड, तो आप एक बारी दोबारा सोच सकते हो। लेकिन यहाँ पे अब आती है मैस्टिफ टाइप डॉग ब्रीड के बाद। जितने भी मैस्टिफ टाइप के डॉग ब्रीड होते हैं उनका एनर्जी लेवल लो होता है, उन्हें एक्सरसाइज की इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती। केन कार्स हो गया, नेपोलिटन मैस्टिफ हो गया, इस तरीके की जितनी भी डॉग ब्रीड है मैस्टिफ टाइप की, इन्हें एक्सरसाइज की रिक्वायरमेंट कम होती है बाकी डॉग के कंपेरेटिवली। तो आप इस चीज़ को सोच सकते हो। अगर आपके घर में स्पेस है, आपको बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड की तरफ जाना है तो आप काने कोर्सों की तरफ जा सकते हो बेशक। वो उनकी एनर्जी लेवल कम होता है, आप उन्हें नॉर्मली भी घर से थोड़ी सी वॉकिंग करा सकते हो बाहर ले जाके भी, और घर में उसके लिए लेकिन स्पेस देख लेना कि इतना स्पेस होना चाहिए कैने कोर्सो जैसी डॉग ब्रीड के लिए वो आराम से लेट बैठ सके या फिर वो कहीं पे भी आ जा सके, घर के अंदर थोड़ा बहुत चल फिर सके। क्योंकि कई बंदों के घर में इतना भी स्पेस नहीं होता कि डॉग घूम रहा है वहाँ पे भी वो टकरा रहा है, वो मतलब ढंग से घूम भी नहीं सकता डॉग वहाँ पे। तो इतने स्पेस होना चाहिए कि वो वहाँ पे घूम फिर सके और घर में ही वो मतलब वापस आ जा सके। अगर इतना स्पेस है तो आप काने कोर्सो जैसी डॉग ब्रीड की तरफ जा सकते हो या फिर नेपोलिटन मैस्टिफ जैसी डॉग ब्रीड की तरफ। इनकी एक्सरसाइज रिक्वायरमेंट कंपेरेटिवली बाकी दूसरी डॉग ब्रीड के कंपैरिजन में कम होती है, तो आप इन्हें ईजिली छोटे अपार्टमेंट में हैंडल कर सकते हो। बाकी मेरा सजेशन यही रहेगा, अगर आप छोटे अपार्टमेंट में रहते हो तो अगर आपसे पॉसिबल होता है तो आप छोटे साइज़ की ही डॉग ब्रीड की तरफ जाना, बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड की तरफ मत जाना। लेकिन अगर आपका बिल्कुल ही ये मन है कि भाई हम बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड पालें और बजट का कंसर्न नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, आप फिर काने कोर्सो जैसे डॉग ब्रीड की तरफ जा सकते हो, जिस पे आपका थोड़ा पैसे ज़्यादा लगेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि आपको उसे ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करानी पड़ेगी, साथ में वो घर में अच्छे तरीके से रहेगा। तो आप ऐसे कर सकते हो। बाकी अब कई बंदे बोलेंगे कि भाई हम डोबरमैन भी देखिए कई बंदों ने रखते हैं। भाई देखो, रखने वाले बंदे मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि वो किस तरीके से रखते हैं। वो अपने डॉग को सवेरे और शाम में वॉक पे ज़रूर लेके जाते होंगे। अगर नहीं लेके जाते तो उनके डॉग में आपको एग्रेशन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब कई केसेस में ये होता है कई बंदे एक दो दिन छूट गया, मतलब एक दिन नहीं लेके जा पाए या वैसे हो गया तो चल जाता है, लेकिन कई बंदे यही करते हैं कि वो लेके ही नहीं जाते, तो उनके लिए काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। तो आप ये चीज़ ज़रूर सोच लेना जब भी आप डॉग लो कि आप उसे वॉक पे ले जा सकते हो, नहीं ले जा सकते। अगर ले जा सकते हो बेझिझक आप बड़े साइज़ के डॉग ब्रीड की तरफ जा सकते हो छोटे अपार्टमेंट में, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा टॉपिक बन जाता है कि आप छोटे अपार्टमेंट में बड़े साइज़ की डॉग ब्रीड रख सकते हो, नहीं रख सकते। अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो अगर आपका पूरा घर है, अपार्टमेंट नहीं छोटा घर है, तो छोटे घर में आप बेझिझक रख सकते हो, क्योंकि छोटे घर में आपके पास जीना भी होता है, आपके पास हर एक चीज़ होती है, तो वो घर के बाहर भी थोड़ा घूम फिर सकते हैं, नीचे पार्किंग में चला गया, ऊपर छत पे चला गया, तो ये चीज़ हो जाती है। लेकिन अपार्टमेंट में आपको पार्किंग की भी और घर से निकल के मतलब जीने से में आपको बैठने की डॉग को सुविधा नहीं मिल सकती। तो आप इस चीज़ को भी ज़रूर ध्यान में लेके चलना और फिर सोच समझ के ही डॉग लेना। कहीं ऐसा ना हो आप अभी तो डॉग ले लो शौक शौक में, लेकिन आपसे पाला नहीं जाए, डॉग में एग्रेशन आ रहा है, फिर आप उसे कहीं देते जाओ, तो वो चीज़ गलत है। आप पहले सोच समझ के लेना बाकी, ताकि आप अपने डॉग को आराम से रख सको। होप करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो और काफ़ी बड़ा टॉपिक था, मैंने आप लोगों को प्रॉपर समझाने की कोशिश करी है। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं आई तो डिसलाइक कर देना। कमेंट्स में बताना वीडियो कैसी थी और नेक्स्ट टॉपिक आप देना कमेंट्स में कि आपको वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। Thanks for watching this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।